वकीलों का रियाक्शिन लगातार सामने आ रहा है मनीश सॉदिया को जमानत मिलकी है जो जो दर्शक अभी अभी हमारे साँज़े हैं वो जान ले सुप्रीम कोर्ट से इस वक की सबसे बड़ी रात मिली है मनिश सोधिया को, आमादमी पार्टी को, मनिश सोधिया 17 महीने से जेल में बन थे और अब 17 महीने बाद जमानत पर वो रिया हुरे हैं, रियाक्शन सारे हैं और उन्होंने ये भी हिदायत दिये सारे निचली अदालतों को, कि ऐसे मामलों में जहां पर डिले और लंबी इनकार्सरेशन है, ऐसे मामलों में ट्रायल कोर्ट और हाई कोड को जमानत देनी चाहिए जाच एजनसी पर भी बड़ा सवाल खड़ा किया, और ये कहा गई, जाच एजनसी इस पूरे वामले को लंबा खीच रही थी, मनि सुसोडिया की तरब से कोई दिरी नहीं की गई और अगर आपने इन्वेस्टिकेशन ही नहीं करी है, तो कंग्लूजन अव ट्रायल का तो कोई मतलब ही नहीं है अब हम कोशिश करेंगे कि जैसे, as and when the order has been made available to us, we'll try and get him out today itself Supreme Court has today passed a historic judgment, it is historic in so many senses because first time the Supreme Court has come Manish Sisodia को ये सबसे बड़ी रहत मिली है, हाला कि जिस तरीके से अभी कोट में दलीले चली है अब सबसे बड़ी बात ये कि सुप्रीम कोट ने ऐसा करने से इंकार दे दिया है और इंकार करते हुए जवानत दे दिया है, Manish Sisodia को आला कि पासपोर्ट जमा कराना होगा बिल्कुल पासपोर्ट जमा कराना होगा और किसी भी एविडेंस को चेट है ये अबारा लोकतंतर है, लोकतंतर में सबको सोचने विचारने का समय मिलता है तो आपको भी जमानत दिये कारण से ये कंडिशनों में दिये है, उसका निर्भा करते रहेगा और देखी गागे क्या होता है ये हर सोंबार को कोट में हाजरी देनी होगी, पासपोर्ट जमा कराना होगा, हर सोंबार को थाने में जाकर हाजरी देनी होगी ये एक कंडिशन रखी गई है, साथी साथ E.D.C.B.I. की तरफ से मांगी गई थी कि मुख्यमंत्री ओफेस और सचिवाले ना जाने दिया जाए यहाँ पर लेकिन सीधे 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 सुप्रीम कोट ने इंकार कर दिया ऐसी रोक लगाने से और जमानत दे दी है 26 परवरी 2023 को गिरफतारी हुई थी मनीश सीसोरिया की लगातार रियक्शन्स आ रहे हैं अफसर माफी लेकिन आप अपनी बात पूरी कर ले बिल्कुल कई सारी शर्तों के साथ बेल दी गई है जिसमें की विदेश नहीं जा सकते जो गवा है उनको नहीं कुछ बोल सकते जो भी जाच होगा उसमें सहीयोग करेंगे पास्पोर्ट जमा कराएंगे और साथ ही इसमें बड़ी बात जो आपने भी बताई की एडी और सीबियाई ने कहा था कि मनीश इसोदिया को मुख्यमंत्री ओफिस या सचीवाल है जाने पर रोक लगाई जाए क्योंकि अगर वो वहां जाते हैं तो वो असर डाल सकते हैं क्योंकि वो एक खुद पावर्फुल तरीके से लोगों को भुआ सकते हैं सर्वेश मिश्वा मेरे साथ में जूड़ गया हैं उनसे हम बात कर लेते हैं सर्वेश जी आज की सुभा तो बड़ी अच्छी खबर लेकर आई है राध की ये खबर है हाँ निश्चित तोर पे पूरे देश को बढ़ाई आमाद्मी पार्टी के कारकरताओं को बढ़ाई जिन्हों ने इतना इंतिजार किया जो इस संगर्स में साथ रहे और सत्रह महीने तक इस दिन का इंतिजार करना पड़ा लेकिन इस सवाल भी है क्या नरिंद्रमोदी जी चैबा इस देश की सरकार वो सत्रह महीने उनके लोटा पाएगी इस देश में एक सिख्षा करांती का मॉडल दिया अर्विंद केजिवाल जी ने और मनिसी साथिया जी ने एक पूरे ही फाल्टू मामले में एक ऐसे मामले में जिसका कोई सिर्पैर नहीं है एजेंसियों के गलत इस्तेमाल से इस तरीके से किया गया तिकि आज ने आयलाय का हम धन्यवाद देते हैं पूरी तरीके से खुश है इसको आगे लेकर भी जाएंगे भारती जनता पार्टी से लड़ाई भी चलती रहेगी ताना शाही के खिराफ भी लड़ाई चलती रहेगी लेकिन ये देखना है कि कैसे एजेंसियों के द्वारा नेताओं को और पार्टियों को परिशान किया जाए तो कहा था देखो देखो कौन आया शेर आया शेर आया जब पूरे धूम धाम से स्वागत होगा उनका और जिस तरीके से कारकरताओं का होसला बुलंद है अभी से देखे सब जगर मिठाईयां बाटी जा रहे हैं लोग आ रहे हैं और कुछी दिनों में अर्विन केजरिवाल जी के भी रहाई होने वाली है हमारे कारकरताओं का जोस बहुत ही उचा है उनके संघर्स को सलाम उनके विश्वास को सलाम सब लोग मिल जिल कर उनका स्वागत करने जाएंगे उनको लेने जाएंगे अब उमीद है कि अर्विन केजरिवाल भी जल्दी बाहर आएंगे जिस तरीके से आम आदमी पार्टी को ये बड़ी रात मिली है मनीश सिसोडिया को ये बड़ी रात मिली है परिवार वाले सबसे ज़ादा बेसबरी के साथ सर्वेशी इंतजार कर रहे होते हैं और परिवार के लिए आज सबसे बड़ी राहत की ये सुभा है पिछले 17 महीने से इस दिन का इंतजार किया है परिवार ने निश्यत और परिवार के लिए उनकी पत्नी की कितनी तबेद खराब है सब को पता है उनका परिवार और उनका परिवार आम आदनी पाटी सब में खुशी की लहर है वो आएंगे और उनके सिक्षा के मॉडल को पूरी दुनिया जो जानती है पूरे दिल्ली में जिसका परभाव था उसके परभाव को और आगे लेकर जाना है और भारती राजनेती में सिक्षा की दिशा को एक नया स्टेज जो दिया था उसको आगे लेकर और बढ़ाना है और पूरी दुनिया को दिखाना है कि किसी एक व्यक्ति को आप जेल में रखकर उसके होसलों को मार नहीं सकते हो उसके होसलों का जो परिडाम है वो और आगे तक लेके जाएगा उनका संघर्स और काम आएगा हम जैसे लाखों कारकरता उनसे इंस्पायर होते हैं उनको देखते हैं उनके काम की शैली को उनके रिजल्ट ओरिएंटेड काम को उसको लेकर हम और आगे बढ़ेंगे और परिवार एक बहुत बड़ा होसला होता है परिवार उनके साथ रहा हमेशा ये सभी कारकरताओं के लिए जो लोग भी राजनितिक संगर्थ में हैं उनको सीखने के लिए बात है अच्छा एक बड़ा परिवार तो दिली के वो बच्चे भी है जिनके लिए स्कूल बनाए गए स्कूल में बहतर इंतजाम किए क्योंकि जब मनीश सुदिया जेल गए तो बच्चों की बड़े उन तक चिट्थियां पहुंचती थी और खुद वो भी बच्चों के नाम चिट्थी लिखते थे और कहते थे अपना पढ़ाई लिखाई में धियान रखना मैं जल्दी बाहर देखिए मनीश सुदिया जी एक ऐसे सिक्षा मंत्री हैं जो सुबह पांच बज़े जगके 6-6 बज़े स्कूलों की प्रेयर मिटिंग अटेंड करते हैं इस देश के एकलोते ऐसे सिक्षा मंत्री हैं जिससे सीरे बच्चों का कनेक्ट था बच्चों से जाना मिलना उनसे ब जीना सिक्षा और चिकित्सा को बदले हुए हमारे देश को एक विक्सित देश नहीं बनाया जा सकता है और इसमें मनीश सुदिया जी और ऐसे नेताओं का योगदान है तो दिल्ली के जो 16 लाग बच्चे हैं उनके अभिवावक हैं और उनको सुरुआज से गाइड किया और उन्हीं के मौडल को लेके पूरी आम आदमी पार्टी चल रही है पंजाब में हमारी सरकार चल रही है और दूसरे सरकारों से भी हमारा हमारे निवेदन होता है कि आप सब लोग भी इस मौडल को लेके चलिए कि जिससे आप अपने स्कूलों के नाम पे वोट मांग सके और मनीश सिसोधिया जी ही वो नेता हैं जिन्हों ने इस आम आदमी पार्टी को इतनी ताकत दी कि उनके किये गए कामों के लेकर हम जनता के बीच जाते हैं और ये कहते हैं कि ये काम हुए है इसके हमें वोट दे दीजे तो उस नेता को सलाम उनकी हिम्मत को सलाम और उनके 16 लाक बच्चे जो दिल्ली में उनका परिवार हैं जिन्होंने उनके भरोसा रखा जिन्होंने उनका साथ दिया उन सबको सलाम करते हैं यानि कि एक स्वागत होगा मनीश सिसोधिया के परिवार वालों की तरफ से एक स्वागत आमादमी पार्टी जो उनका पूरा परिवार है उसकी तरफ से और एक दिल्ली के उन खास बच्चों की तरफ से जो लगातार इंतजार कर रहे थे कि मनेश्ट सूरिया कब जेल से बाहर आएंगे स्वागत के जो संख्यां है आप यह अभी नहीं तएक कर शक्षित हैं पूरा दिल्ली उनका स्वागत करेगा पूरे दिल्ली को उनका इंतजार है इस दिल्ली के लोग बेतात से सब लोग घरों में अभी बैटते थे चार चाँँ पे बैटते थे तो कहते थे सरकार ने बहुत गलत किया और एक नेक वेक्ती को जेल में डालके रखा हुआ है दिल्ली के बच्चे उनका स्वागत करेंगे पूरी पार्टी स्वागत करेंगे पूरा परिवार स्वागत करेंगे अलग अलग स्थाएं और लोग स्वागत करेंगे पूरा देश बेस अपरी से इंतिजार कर रहा है उनको सुनने को उनके विचारों को आगे जानने को और उनका जो आगे का जो लक्षा है सत्रा बहिने का जो सफर होगा जिसमें आम आदनी पार्टी के नहीं उचाईया देंगे उसको जानने के लिए विरान सभा एलेक्शन में काफी ज़्यादा अच्छा रहेगा ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाएंगे निश्ची तोर पे हमारे जब भी नेता बाहर रहेंगे उनका परड़ाम अच्छा ही रहेगा हमारे नेताओं को होसलों को दबाने के लिए ही भारती जन्ता पार्टी और नेंदर मोदी जिये करते रहते हैं लेकिन हमारे नेताओं का होसला कमजोर नहीं होने वाला है सांसा संजा सिंग जी को चैवाई ने जेल में रखा उनका होसला क्या किसी को कम रखा कम दिखा अर्विंद केजरिवाल जी जेल में रहा क्या एक किस दिन के लिए बाहर क्या उनका होसला और ने लड़ने की शक्ति किसी को कम देखी तो आब देखिएगा कि हमारे नेता हैं राजनिती के तहर राजनिती के तुरू इस देश को बदलना चाहते हैं उन सब के लिए एक नया मील का बतर शाबित होंगे जी सर्वेश मिश्रा जी एक बार फिर से आपको बहुत बढ़ाई अब मनीश्ट सोरिया जी आज जेल से वहार आ जाएंगे आप उनके स्वागत की तैयारियां कीजिएगा आगे बहुत मेहनत भी करनी है जैसा आपने का अभी के लिए हमारे साथ जुनने के लिए बहुत बहुत शुक्री है आपका तो मनीश्ट सोरिया 26 जंदरी 2023 को गिरफतारी होई थी 9 अगस्ट यानि के आज 2024 में 17 महीने के इंतजार के बाद आज ज अब साथ में 17 महीने बार मनीश सोधिया को रात मिली है जमानत पर आज बाहर आने वाले हैं मुहमद अफसर अफसर से शायद हमारा संपर्ख तूट गया है अभी तक को हमारे साथ जुड़े हुए थे और बता रहे थे कैसे सुप्रीम कोर्ट ने ये राहत दी है EDCBI के जरिये ये मांग भी की गई थी कि मनीश सुरिया को अगर राहत दे भी रहे हैं तो वो मुख्यमंत्री आफस पढ़ना जाएं सचवाले ना जाएं लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को मानने से इंकार कर दिया लेकिन हाँ सुप्रीम कोर्ट ने ये सरूर का कि आपको पासपोर्ट जमा करवाना होगा और हर सोमवार आपको हाजरी देनी होगी ताकि